हेलो एवरीवन, आज हम जानेंगे कि गुरु क्षेत्र पर अगर आड़ी और खड़ी रेखाएँ जैसे आप देख सकते हैं चित्र में गाइस, अगर ऐसी रेखाएँ आपकी भी हथेली में है तो जातक को क्या फल मिलता है, यानी दोनों रेखाओं के रहने पर आपके लिए क्या फल प्राप्त होता है। जैसे आप आड़ी रेखाओं को देख रहे हैं गाइस कि जो पहला चित्र है गुरु क्षेत्र पर आड़ी रेखाएँ बहुत स्पष्ट रूप से बनी हुई हैं। अगर ऐसी दो आड़ी रेखाएँ या तीन आड़ी रेखाएँ खींची हुई हैं तो ये आपके लिए बहुत ही बेनिफिट होने वाला है, बहुत ही शुभ फल प्रदान करने वाली होती है गाइस। अगर ये दोनों लाइन है तो आपको आध्यात्मिकता की ओर लेकर जाती हैं, आपको धार्मिकता की ओर लेकर जाती हैं। आप जो भी काम करेंगे बहुत ही इंटेलिजेंटता के साथ करेंगे और आप में स्पिरिचुअल अवेकिंग बहुत ज़्यादा होता है, यानी आपके अंदर ज्ञान का उदय होता है, आपका इंट्यूशन पावर जो रहता है वो बहुत तीव्र गति से काम करता है और साथ ही साथ आप कहीं ना कहीं आप खुद की भी मदद करते हैं और जो लोग असहाय रहते हैं या जिनको मदद की ज़रूरत होती है उनको आप भरपूर मदद देते हैं। ऐसी रेखा वाले इंसान जो होते हैं गाइस बहुत ही स्पिरिचुअल, बहुत ही ज़्यादा ईमानदार, बहुत ही ज़्यादा सच्चे और अनुभवी पर्सन माने जाते हैं। क्योंकि अगर आप भी अपने हथेली में उठाकर देखिए गाइस, अगर ऐसी रेखा है तो आप हमेशा अपने कार्यों से पहले दूसरों के कार्यों में मदद करते हैं, आप मददगार साबित होते हैं। आप अगर कोई भी किसी भी तकलीफ़ में रहेगा गाइस तो उसकी हेल्प आप ज़रूर से ज़रूर करते हैं। ये सब भावनाएँ जो हैं इन स्पिरिचुअल लाइन के द्वारा, आड़ी रेखाओं के द्वारा आपके अंदर आती है और आप अपना नेम फेम भी आध्यात्मिकता की तरफ बना सकते हैं। यानी आप धर्म के रूप में या धार्मिक भावना इतनी हाई लेवल की होती है कि आप इस चीज़ में आप अपना रुतबा, नेम फेम, प्रसिद्धि भी बना सकते हैं। यहाँ पे अगर थ्री आड़ी रेखाएँ हैं गाइस तो आप पॉलिटिकल लाइन में भी अपना कैरियर आजमा सकते हैं या राजनीतिक क्षेत्र में आप सफल और सक्सेस हो सकते हैं। लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ाव आपका धर्म की तरफ, आध्यात्मिकता की तरफ और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का सहयोग करने की तरफ रहती है। आपके अंदर बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअल अवेकिंग होता है, यानी आध्यात्मिकता का विकास एक धर्म गुरु की तरह आप पूजे जाते हैं और घर धर्म गुरु की तरह आप लोगों का हेल्प भी करते हैं, सहायता भी करते हैं और आप ज्ञान की शिक्षा और ज्ञान भी देते हैं, उपदेश भी देते हैं। आप ऐसा ज्ञान और उपदेश देते हैं कि सामने वाला उसको सुनकर ग्रहण करने की कोशिश करता है गाइस। और ये रेखाएं जो हैं आपको बहुत हाई पोजीशन पर लेकर जाती हैं, ख़ास तौर से यहाँ पर आपको धार्मिक कैरियर में या फिर आपको स्पिरिचुअल लाइन में या फिर आध्यात्मिक विकास के रूप में, साथ ही साथ ऐसी रेखाएं उन लोगों में पाई जाती हैं जो गाइस बहुत बड़े ज्योतिषी होते हैं, पाम लीडर होते हैं, टैरो रीडर होते हैं, वास्तुशास्त्री होते हैं, न्यूमरोलॉजी होती है, अक्कड़ साइंस होता है, यानी कुछ ऐसी विज्ञान है जो ज्योतिष से संबंधित है, उनमें आप ये ज़रूर से ज़रूर एक, दो या तीन रेखा ज़रूर से ज़रूर पाएंगे। यहाँ पे ये पहले अपना कम दूसरे का भला ज़्यादा सोचते हैं, बहुत ही परिपक्व, मैच्योर और ज्ञानी पर्सन के रूप में जाने जाते हैं। ऐसी आड़ी रेखाएं वाले पर्सन जो गाइस लोगों को बहुत बहुत हेल्प करते हैं और उनके वृद्धि और विकास में भी सोचते हैं और उनका भला भी करते हैं। ठीक उसी प्रकार यहाँ पे गुरु क्षेत्र पर खड़ी रेखाएं हैं। खड़ी रेखाएं रहने से गाइस व्यक्ति खुद के दम पर अपना कार्य करता है, मेहनत करता है। कड़ी मेहनत के बाद, कड़ी लगन के बाद वो बहुत ही सक्सेस और सफल रहता है, क्योंकि ये रेखाएं भी प्रोग्रेस रेखाएं कहलाती हैं। ये रेखा रहने पर आप खुद के दम पर, खुद के साहस पर कोई भी काम करते हैं और उसमें बहुत ही सफलता हासिल करते हैं गाइस। पहले आड़ी रेखा में आप ईश्वर के ज़्यादा करीब होते हैं, गॉड के ज़्यादा करीब होते हैं, लेकिन खड़ी रेखा में आप अपने दम पर आगे जाते।